अदस सग्राम पार्टी के तरफ से महंगाई के विरोध विचार और गोश्टिक आयका अजिन किया गया मुक्रतिती के रूप में नकुल दूबी कारकरम में शामिल हुए उदस सग्राम पार्टी मध्यवर्ग नागर किसानों के पार्टी है जोकि सबके हग की लड़ाई पार्टी लड़ेगी और लड़ भी रही है महंगाई से सबसे ज़्यादा पीडिते मध्यवर्ग नागर के एमकिसान ही होते हैं प्राइमर के निश्यानी के लिए खुडशी दालम लखना उतरपरदेश सरकार की जो नीतिया है वो नीतिया तो जग जाहिर होती जा रही है आज कर्टपय कुछ लोगों को रईस बनाने के लिए कुछ लोगों के जेबों को भरने के लिए इस महंगाई को इस लूप में पुसूत किया जा रहा है किसाब उनकी मजबूरी है कभी वो घरेलू कैस कदाम बढ़ा देते हैं कभी वो व्यावसाइग कैस कदाम बढ़ा देते हैं कभी वो पेट्रोल कदाम बढ़ा देते हैं कभी वो डिजल कदाम बढ़ा देते हैं तो यह देखा जा तो इन सब का लाव केंदित है हान तो हम सब का हो रहा है पुरे प्रदेश के पुरे देश जनता का हो रहा है लेकिन लाव केंदित है यह पैसा एकठा कहा जाना है उसके लिए रास्ताओं का बना हुआ है और पैसा वहीं चला जाता है और एक सबसे रई सांदिय मंजा और हम आप बैठ करके अपने आपको गर्व का अनभु कराए या गर्व का अनभु कराए कि देखे भारत देश में करोना के समय में भी हमारा एक ऐसा विक्ष निकला जो विश्व का सबसे बड़ा सबसे अमीराजमी हो गया और एक नेता के जैंब मे कारिक्रम है ये महंगाई के लिए है महंगाई की विरोध में हमने एक चर्चा रखी महंगाई पर चर्चा करने के लिए आदर संग्राम पार्टी के द्वारा ये कारिक्रम रखा गया जिसमें हमारे मुख्या थी थी मानिनिये मंत्री उत्रप्रदेश मंत्री मानिन नकल लिया हमें अपना मेंगाई के विरोध में तयार करना है उस पर उन्होंने अपनी बात रखी। सबसे में बात ये रही कि मानेनी जी के द्वारा जो अनुभाव दिया गया वो वाकई में बहुत अच्छा था आम जंता तक वहचाने वाली बात थी। हमारी पार्टी की हमेशा मुहिम रही है कि हम मद्देवर के नागरिक के लिए कारे करें और मद्देवर नागरिक हमेशा करजे के बोज तले हमेशा धबा रहता है ना वो बच्चों का अच्छी शिक्षा दे पाता है ना अच्छा स्वास दे पाता है और अपने ही जीवनों अब खुट घूट के वो अपना जीवन खत्म करें हमारा ओज का ज़िक्राम था महंगाई की मार जनता भिषभ तो कुल मिलाके इसारा कारी रॉप